तो हरियाणा लोक सेवा आयोग द्वारा निकाली गई एक और वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। इससे पहले भी काफ़ी सारी वैकेंसी निकली है, वो मैंने वीडियो चैनल पर डाल दिए हैं। एडवर्टाइजमेंट नंबर है तीस बटा दो हज़ार बाईस। किस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है? senior medical officer यानी कि SMO in short इसे कहा जाता है। डिपार्टमेंट कौन सा है? ESI health care department Haryana में। नंबर ऑफ वैकेंसीज दस निकली है, जनरल की है पाँच, एससी हरियाणा की तीन, बीसीए हरियाणा की एक। ये जो बैकलॉग लिखा है ये होता है जो वैकेंसी पहले फिल नहीं की गई थी या नहीं हो पाई थी वो अब दोबारा से निकाली गई है। यानी कि अगर मैं बात करूं एससी ऑफ हरियाणा की तो दो पिछली बची हुई वैकेंसी है, एक नई वैकेंसी है, टोटल तीन है। ईडब्ल्यूएस की है एक, इस प्रकार हो गई दस। ऑनलाइन आवेदन आप सत्रह नवंबर से कर पाएंगे और क्लोजिंग डेट है सात दिसंबर, तो इससे पहले पहले आप अप्लाई कर लें। और अगर आपको इस एडवर्टाइजमेंट से संबंधित या अप्लाई करते वक्त कोई दिक्कत आती है तो आप इन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं seven zero four eight nine three six eight one zero. इसके साथ साथ एक और नंबर दिया गया है और इसके अलावा ईमेल आईडी भी दी गई है। किसी भी वर्किंग डे में आप नौ से छः बजे तक, सुबह के नौ शाम के छः बजे तक कॉल कर सकते हैं। अब बात करते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन की कि कौन-कौन कैंडिडेट्स इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएगा। अगर आपके पास एमडी या फिर एमएस डिग्री या फिर PG diploma recognised as such by MCI है तो ही आप अप्लाई कर पाएंगे। इसके साथ साथ आपके पास registered as medical practitioner with Medical Council of India, यानी कि आप मेडिकल प्रैक्टिशनर भी होने चाहिए जो कि रजिस्टर्ड होना चाहिए मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया से, और any other state medical council से भी चलेगा। इसके साथ साथ हिंदी और संस्कृत अप टू मैट्रिक या फिर हायर एजुकेशन में भी पढ़ा हो तब भी चल जाएगा। और एक्सपीरियंस भी मांग लिया गया है पाँच साल का, standing in medical profession, hospital experience after acquiring the M D M S degree, degree के बाद का पाँच साल एक्सपीरियंस या फिर सात साल का experience in medical profession, hospital experience after acquiring the PG diploma. आगे भी आप एक्सपीरियंस दिया गया है वो आप पढ़ लें, दस साल का एज मेडिकल ऑफिसर, ट्वेल्व ईयर का as medical officer under any state और central government after passing MBBS. सबके आगे और लिखा है, इनमें से कोई भी हो तो चलेगा। सैलरी है फंक्शनल पे, पे लेवल ट्वेल्व यानी कि अठहत्तर हजार आठ सौ रुपये आपकी जैसे ही ज्वाइनिंग होगी बेसिक सैलरी रहेगी। बेसिक का मतलब है इसके अतिरिक्त इस बेसिक सैलरी पर आपको जो है अलाउंसेस भी मिलते हैं, जैसे कि इस वक्त जो है डियरनेस अलाउंस थर्टी एट परसेंट चल रहा है। इसके अतिरिक्त आ, कोई जैसे एच आर ए है आठ और सोलह परसेंट वो भी मिलता है प्लेस ऑफ पोस्टिंग के हिसाब से, ट्राई सिटी में सोलह, बाकी जगह है आठ परसेंट। इसी तरह से और भी अलाउंसेज मिलते हैं जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी अलाउंस और मेडिकल अलाउंस, और भी बहुत सारे अलाउंसेज है, डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट डिफर करते हैं। अब बात करते हैं एज लिमिट की। Candidate should not be less than बत्तीस ईयर्स, यानी कि थर्टी टू ईयर्स से कम एज नहीं होनी चाहिए और फोर्टी फाइव ईयर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बत्तीस से पैंतालीस साल का कैंडिडेट ही इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएगा।
और ऑन और before the last date of submission of application to the commission, यानी कि 7 दिसंबर को आपकी डेट ऑफ बर्थ देखी जाएगी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी देखा जाएगा। इसके अलावा एज रिलैक्सेशन जो दी जाती है वो भी मिलेगी। तो जिन भी कैटेगरी में आप फॉल करते हैं, अगर आप हरियाणा के वासी हैं तो आपको एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एविडेंस ऑफ एज की बात करें तो मेट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट भी चलेगा और उसके इक्विवेलेंट भी चलेगा। और आवेदन करने की फीस, ऑनलाइन ही आवेदन करना है तो ऑनलाइन ही फीस लगेगी। मेल कैंडिडेट के लिए 1000, फीमेल ढाई सौ रुपये, ई डब्ल्यू एस की भी है ढाई सौ। तो ये थी वैकेंसी हरियाणा लोक सेवा आयोग द्वारा निकाली गई। कौन सी post? Senior medical officer SMO। तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है।